नमस्कार। To Kill a Mockingbird जो कि Harper Lee का उपन्यास है, उस पर एक डिटेल्ड वीडियो मैंने आज ही अपलोड किया है। किसी वजह से ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस उस वीडियो में अपलोड होने से रह गए थे, लेकिन अगर आपका exam multiple choice question based भी होना है तो भी आप वो वीडियो डिटेल्ड ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि कई सारे फैक्ट्स रह जाते हैं mcqs में। देखिए पहला question, what is the verdict in the Tom Robinson case? Tom Robinson के केस में क्या निर्णय आता है, यानी न्यायालय का, अदालत का, ज्यूरी का निर्णय क्या आता है? तो निर्णय गिल्टी होता है, जबकि वो निर्दोष है, उसने कोई अपराध नहीं किया है। फिर देखिए second question, whose house is burn down in the novel? तो इस उपन्यास में मिस मॉडी का घर जलता है। फिर देखिए what is the real name of Boo Radley? तो बू रेडले का वास्तविक नाम आर्थर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, why does Atticus admire Mrs Dubose? तो मिसेस डुबोस को एटिकस क्यों एडमायर करते हैं? Because she is brave. Fifth question देखिए, who founded Finch's Landing? तो ये जो फिंचेस लैंडिंग यानी ये खानदान किसने स्थापित किया था? साइमन फिंच ने। फिर who tells Jem that it is a sin To Kill a Mockingbird? तो ये जेम को कौन बताता है कि एक गाने वाली चिड़िया को मारना पाप है? तो ये उसके पिताजी बताते हैं, उसके फादर एटिकस, जो कि मेन कैरेक्टर भी हैं इस नॉवल के, लॉयर हैं, वकील हैं, याद रखिएगा उनका profession. On which famous writer does Lee base Dill? तो डिल किस प्रसिद्ध राइटर पर बेस्ड हैं? ट्रूमैन कैप्टो पर डिल का कैरेक्टर आधारित है। हालाँकि Harper Lee ये कहती हैं कि ये उपन्यास उनका ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, बहुत सारी घटनाएँ हैं जो उनकी लाइफ से मिलती हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, who insist that Bob Dwell Bob Ewell died in an accident? तो ये इस बात पर कौन जोर देता है कि बॉब इविल का मरना एक दुर्घटना थी? तो हैक टेट जो कि शेरिफ है, थानेदार है और जाँच करने आया है घटना की, वो इस बात पर जोर देता है। तो थोड़ा सा यहाँ वो कंप्रोमाइज़ करता है कानून के साथ। फिर देखिए, who takes the children to the black church? Black church कौन लेकर जाता है बच्चों को? तो जो स्काउट और जैम बहन भाई हैं, गोरे बच्चे हैं, इन दोनों बच्चों को ब्लैक चर्च लेकर जाती है कैलिफोर्निया। थोड़ा स्पेलिंग यहाँ पर अलग है, कैलिफोर्निया कर दिया है, ये एच नहीं है, तो जो उनकी कुक है ब्लैक कुक, वही लेके जाती है। Next question, who runs away from home? घर से कौन भाग जाता है? डिल भाग जाता है। To Kill a Mockingbird was published in 1960 में प्रकाशित हुआ था। The novel won the Pulitzer Prize, ये उन्नीस सौ इकसठ में मिला था पुलित्जर प्राइज उस उपन्यास को। Harper Lee is an American author हैं वो। और the setting of the novel is N O V E L यहाँ से मिसिंग है, तो मेकॉम नामक जगह पर इस नॉवेल की घटनाएँ, इस उपन्यास की घटनाएँ घटित होती हैं। कुछ और क्वेश्चंस देखिए, What major event did Harper Lee live through that inspired her to write To Kill a Mockingbird? तो कौन सी एक विशाल घटना थी इतिहास की जिस को भोगा था हार्पर ली ने और ये उसी संदर्भ में लिखा गया है To Kill a Mockingbird. तो ग्रेट डिप्रेशन है, बहुत बड़ी मंदी आई थी पूरे विश्व में जिससे पूरे विश्व जूझा था और उसी दौरान ये उपन्यास लिखा गया है। फिर देखिए what is true about To Kill a Mockingbird. तो जो यहाँ पर ऑप्शंस दे रखे हैं उनमें से सही ऑप्शन है it won the Pulitzer Prize, यानी इस उपन्यास को पुलित्जर प्राइज मिला था। फिर देखिए question number 57, To Kill a Mockingbird was Lee's first book. To Kill a Mockingbird Lee का पहली uh, पुस्तक थी। How many other books did she write before she died? तो मरने से पहले उसने और कितनी किताबें लिखी थी? तो इसके अलावा एक और थी, और जो डिटेल्ड वीडियो है उसमें मैंने उस उपन्यास का नाम भी आपको बताया था, तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। उसमें बहुत सारे फैक्ट्स हैं जो कि अगर आपने नहीं देखा तो आप रह जाएँगे। उस उपन्यास का नाम है गो सेट अ वॉचमैन, 2015 में वो प्रकाशित हुआ था, तो उस वीडियो ज़रूर देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। फिर देखिए next, what is true about To Kill a Mockingbird? तो किसके, इसके बारे में क्या सच है? It is a true story, कि ये सच्ची कहानी है। तो मतलब एज it is ये सच्ची कहानी नहीं है, लेकिन ये कुछ सच्ची घटनाओं से प्रेरित है। हार्पर ली भी ये मानने को तैयार नहीं है कि ऑटोबायोग्राफिकल है। वो खुद कहती हैं कि लोग तो लोग होते हैं, कहीं भी रहें चाहे वो, आ, उनका व्यवहार इसी तरीके का होता है। तो कुछ घटनाएँ ऐसी हैं जो कि घटित हुई थी साउथ अमेरिका में। फिर नेक्स्ट देखिए, how was Harper Lee's life similar to Scout's the novel's protagonist. तो हार्पर ली का लाइफ और जो स्काउट है इस उपन्यास की प्रोटैगनिस्ट मुख्य पात्र, उनके जीवन में क्या समानता है? Both had fathers who were lawyers. तो हार्पर ली के पिता भी एक वकील थे और इस उपन्यास की जो प्रोटैगनिस्ट मुख्य पात्र स्काउट है उसके पिता भी एक वकील हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what did Harper Lee study in college? Harper Lee ने कॉलेज में क्या पढ़ा? उन्होंने कानून पढ़ा, लॉ। फिर what award did Harper Lee win? तो कौन सा पुरस्कार हार्पर ली ने जीता था? प्रेसिडेंशियल मेडल फॉर फ्रीडम, और ये जीता था उन्होंने 2007 में। फिर देखिए, when did To Kill a Mockingbird won the Pulitzer Prize? ये पहले भी आ चुका है लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए uh, मैंने इसको काटा नहीं। फिर देखिए, at what age did Harper Lee die? किस उम्र में हार्पर ली की मृत्यु हुई थी? तो मौत के समय उनकी उम्र 89 ईयर्स थी। 2016 में मौत हुई है उनकी। फिर Atticus teaches his children not to kill a mockingbird because it Does not harm anyone or anything है ना? एक गाने वाली चिड़िया को नहीं मारना चाहिए, ये एटिकस ने अपने बच्चों को सिखाया क्योंकि ये किसी को नुकसान नहीं पहुंचाती। Scout and Jem are how old when the novel begins जब उपन्यास की शुरुआत होती है तो स्काउट छः साल की है और उसका भाई चार साल बड़ा है, जेम दस साल का है। फिर देखिए what is Scout's real name Scout का वास्तविक नाम क्या है? जिया लुई फिंच ये उसका वास्तविक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए what is Scout's first crime during her first day at school which draws Miss Caroline's attention तो क्या अपराध कर दिया भाई स्काउट ने अपने स्कूल के पहले दिन जिसके उनकी टीचर हैं मिस कैरोलिन, वो उनका ध्यान आकर्षित होता है, वो थोड़ी नाराज़ भी हो जाती हैं। अपराध क्या है? She could read before coming to school school आने से पहले ही वो पढ़ना लिखना जानती है भाई, स्कूल आए हो तो वहीं आगे आपको पढ़ना लिखना सीखना है, पहले से आता है इस बात से वो थोड़ी सी नाराज़ भी हो जाती हैं। फिर देखिए Atticus accepts Tom Robinson case because Atticus जो कि गोरे हैं और टॉम रॉबिन्सन नीग्रो है और उस पर चार्ज लगा है एक गोरी लड़की या गोरी महिला के साथ ज़्यादती करने का। उसके बावजूद वो गोरे वकील होने के बावजूद उसका केस ले लेते हैं। ये ही तो इस का, इस उपन्यास में पूरा मामला है। तो वो क्यों ले लेते हैं? He believes it is the right thing to do क्योंकि उन्हें लगता है कि ये सही काम है, क्योंकि जिस पर आरोप लगा है वो निर्दोष है। तो चाहे वो गोरा है या काला, अगर कानून उसकी ओर है तो फिर उसका पक्ष लेना चाहिए। फिर where do Jem Scout and Dill watch the trial from तो ये जो तीनों बच्चे हैं, ये मुकदमा कहाँ से देखते हैं? ऑन the ये कलर्ड मैंने इसमें ऐड कर दिया है, कलर्ड बालकनी से देखते हैं, यानी काले लोगों के लिए जो बैठने की जगह थी विद रेवरेंड साइक्स। फिर देखिए which two characters are the outcast of the society that become symbolic mockingbirds तो दो कैरेक्टर्स कौन से हैं जो सोसाइटी के आउटकास्ट हैं, यानी समाज से बाहर कर दिए गए हैं और जो कि मॉकिंग बर्ड्स के प्रतीक हैं तो वो बू रेडले और टॉम रॉबिन्सन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए which character is a constant positive female role model for Scout तो कौन सा कैरेक्टर है जो स्काउट के लिए लगातार पॉजिटिव फीमेल रोल मॉडल है, यानी आदर्श है? तो वो कलपूर्णिया जो कि उनकी कुक है, वो है। फिर what is Atticus occupation ये आपको पता ही है एटिकस वकील हैं lawyer Scout's mother died when Scout was how old यानी वो कितनी बड़ी थी तब? दो साल की थी जब उसकी माँ की मृत्यु हुई। फिर what does the mockingbird symbolize तो मॉकिंग बर्ड किस चीज़ का प्रतीक है? इनोसेंस मासूमियत का प्रतीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव देखिए why is it a sin to kill a mockingbird एक गाने वाली चिड़िया को मारना क्यों पाप है? Because they don't bother anyone वो किसी को कुछ नहीं कहती।
फिर question number seventy six what is Atticus going to defend why is Atticus going to defend Tom Robinson यानी एटिकस टॉम रॉबिन्सन को क्यों डिफेंड करने वाले हैं even though many people do not support him हालाँकि बहुत सारे लोग हैं जो उसको सपोर्ट नहीं करते। तो इसका जवाब है Atticus believes that it's the right thing to do no matter if they win or lose तो एटिकस को लगता है कि ये करना ही सही काम है, चाहे जीतें या हारें। फिर देखिए Who narrates the novel To Kill a Mockingbird तो कौन सुनाता है इस उपन्यास की कहानी को To Kill a Mockingbird की कहानी को? स्काउट सुनाती है। याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What is the name of the narrator's brother तो नरेटर के भाई का नाम क्या है? जैम है। फिर what is the name of the town where Scout and Jem live तो उस टाउन का कस्बे का नाम क्या है जहाँ स्काउट और जैम रहते हैं? मेकॉम्ब उसका नाम है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। फिर which character is described as a malevolent phantom तो एक मेलीवोलेंट ईर्ष्यालु होता है। तो एक मेलीवोलेंट फैंटम यानी भूत होता है फैंटम तो उसके रूप में किसको डिस्क्राइब किया गया है? तो बू रेडले को किया गया है क्योंकि वो कभी सामने नहीं आता है। हालाँकि इन बच्चों की हमेशा मदद करता है, हमेशा इनकी केयर करता है चुपके चुपके से। जैसे एक पिता का साया होता है, हमेशा बच्चों के आसपास रहता है तो उसी तरीके से ये बच्चों की मदद करता रहता है। तो कभी आप ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि कौन पिता के साये की तरह बच्चों की मदद करता है तो वो बू रेडले है। फिर what does Dill dare Jem to do तो क्या करने की हिम्मत करने को डिल कहता है? To try to make Boo Radley come out of his house जरा कोशिश करके देखो बू रेडले अपने घर से बाहर आता है कि नहीं। फिर what happened to Scout and Jem's mother Scout और जेम की माँ को क्या हुआ था? She died of a heart attack तो हृदयघात से उनकी मृत्यु हो गई थी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Who comes to town every summer हर गर्मी में कस्बे में कौन आता है? तो चार्ल्स बेकर हैरिस जो कि डिल है है ना? याद रखिएगा। फिर who told Scout she had to attend school but could still read at night तो किसने कहा कि वो स्कूल जा सकती है, लेकिन फिर भी वो रात में पढ़ सकती है। आ, ये एटिकस ने कहा। फिर what is the name of the family who is given special privileges such as hunting out of season and not attending school तो विशेषाधिकार किस परिवार को मिले हुए हैं? The evils जिन लोगों ने चार्ज लगाया था, दोष लगाया था टॉम के ऊपर। फिर देखिए how does Jem treat Scout at school तो जेम स्काउट के साथ कैसे व्यवहार करता है स्कूल में? He wants her to stay with her own grade and he acts like she is a pest तो वो कहता है उससे कि भाई अपना जो क्लास है उसके साथ ही रहो और उसे एक पेट की तरह, पालतू की तरह उससे व्यवहार करता है। फिर who taught Scout to write यानी लिखना स्काउट को किसने सिखाया है? तो वो कैलपुर्निया ने सिखाया है। फिर what was one of Miss Caroline's mistake Miss Caroline की गलतियों में एक क्या थी? तो इसमें ऑफर्ड वॉल्टर मनी तो वो वॉल्टर को पैसा देती हैं कि जाओ अपने लिए कुछ खरीद लो खाने को, जब पैसा हो तो मुझे वापस कर देना। तो ये उनकी गलती है क्योंकि इनके पास तो पैसे हैं ही नहीं, इस फैमिली के पास पैसे ही नहीं है। अगर किसी का कर्ज़ इनको चुकाना होता है, किसी को कुछ देना होता है तो ये अपनी फ़सल जो भी उपज होती है उनकी, उसमें से दे देते हैं, सामान दे देते हैं। तो ये उनकी गलती थी कि पैसा लौट के आ जाएगा, वो पैसा लौट के कभी नहीं आने वाला। फिर how do the Cunninghams pay their debts तो ये कनिंघम फैमिली अपने ऋण कैसे चुकाती है? They pay with food and crops that they grow in their farm तो उनके फार्म में जो कुछ भी पैदा होता है, वो उसी से अपने कर्ज चुकाते हैं। यानी और एटिकस से शुरू, जब नॉवेल शुरू होता है तो शुरू में ही एटिकस के पास ये अपनी फ़सल का कुछ वो लेके आते हैं। एटिकस क्योंकि लॉयर है, अगर कोई कानूनी सलाह उनको लेनी है लॉयर से तो लॉयर को देने के लिए भी पैसे नहीं है, एटिकस को देने के लिए भी पैसे नहीं है तो वो अपने खेत में से जो भी कुछ पैदा होता है वो लेकर आते हैं। फिर देखिए what does Scout first find in the tree outside the Radley house तो रेडले के घर के बाहर पेड़ पर सबसे पहले क्या उपहार मिलता है स्काउट को? तो च्यूइंगम मिलता है। तो यहाँ जो सही ऑप्शन होगा वो बी गम होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए of what crime has Tom Robinson been accused तो टॉम रॉबिन्सन को किस अपराध के लिए दोषी ठहराया गया है? तो रेप का दोषी ठहराया गया है। Who accused Tom Robinson of the crime तो ये बॉब ईविल है, जो एक गोरी है महिला तो गोरी इसको, इसने अपराध लगाया है मतलब चार्ज लगाया है। जबकि टॉम रॉबिन्सन बिल्कुल निर्दोष है, उसने वो इसके पास नहीं आया था, बल्कि ये लड़की ही उसके पास गई थी। आ, नहीं, बॉब तो इसके पिता का नाम है, ठीक है, अभी उसका नाम भी आएगा। तो बॉब उसके पिता का नाम है। तो इस लड़की, ये लड़की टॉम के पास आती है और जब इस बॉब ईविल पकड़ लेता है अपनी बेटी को टॉम रॉबिन्सन के साथ, तो वो आग बबूला हो जाता है और फिर उसको मारता है, पीटता है और कहता है कि तुम इस पर रेप चार्ज लगाओ। ऐसा अक्सर होता रहता है इंडियन फैमिलीज़ में, इंडियन सोसाइटी में भी ऐसा होता है, सभी जगह ऐसा होता है कि जब अफेयर पकड़ा जाता है तो लड़के पर रेप चार्ज लगा दिया जाता है। और ऐसे बहुत केसेस हैं, बेचारे मासूम लड़के जेल में पड़े हुए हैं।
आ, फिर आगे देखिए, बहुत सारे अपराध वास्तव में भी होते हैं और खैर मैं एक तरफा किसी का पक्ष नहीं ले सकती, आ, लेकिन ये सच है कि बहुत सारे मासूम लड़के जेल में पड़े हुए हैं क्योंकि अफेयर खुलने पर उनके ऊपर चार्ज लगा दिया गया था। आ, फिर देखिए नेक्स्ट है where does the novel To Kill a Mockingbird take place. ये उपन्यास की घटनाएँ कहाँ घटित होती हैं? तो मेकॉम्ब अलाबामा में ये सारी घटनाएँ घटित होती हैं। Who has been leaving gifts in the knot hole of the tree for Jem and Scout. तो जो पेड़ पर कौन उपहार छोड़ता है जैम और स्काउट इन दोनों बच्चों के लिए? तो आर्थर हेडली, जो कि बू हेडले भी है, बू रेडले, वो उपहार छोड़ता रहता है इन बच्चों के लिए। Next question, which trial inspired the Tom Robinson trial in the novel. तो ये जो टॉम रॉबिन्सन का केस है ये किससे इंस्पायर्ड है उपन्यास में? तो the Scottsboro case था, जिस पर के नौ लोगों पर ये, नौ काले हबशी लोगों पर ये चार्ज लगा था कि उन्होंने दो गोरी महिलाओं के साथ ज़्यादती की है और उनमें से पाँच लोगों को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई थी अमेरिका में, ऐसा ये केस हुआ था। फिर क्वेश्चन नंबर 96 देखिए, what is the verdict in the Tom Robinson case. तो टॉम रॉबिन्सन के केस में क्या निर्णय आता है? तो उसको गिल्टी करार दिया जाता है, अपराधी करार दिया जाता है। Whose house burns down, Miss Maudie's house burns down, ये पहले भी आ गए हैं। Who insist that Bob Ewell's death is an accident, ये भी पहले आ चुका है क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चंस यहाँ क्योंकि ये दूसरी बुक है रिपीट हो रहे हैं। What is Boo's real name, ये क्वेश्चन भी आ चुका है। आर्थर उसका वास्तविक नाम है। What does Scout first find in knot hole, तो ये भी आ चुका है। च्यूइंग गम है ना, वहाँ गम दे रखा था, यहाँ च्यूइंग गम दे रखा है। फिर what does Dill find in Dolphus Raymond bottle, तो डोल्फस रेमंड की बॉटल में डिल को क्या मिलता है? कोका कोला मिलता है। फिर why does Atticus admire Mrs Dubose, Mrs Dubose को क्यों एडमायर करते हैं? Because she has courage. और पिछली पहले भी ये क्वेश्चन आया था तो वहाँ दिया होता because she is brave. ये क्वेश्चन नंबर 103 ये भी रिपीट हो रहा है और क्वेश्चन नंबर 104 ये भी रिपीट हो रहा है। एटिकस बताता है जैम को कि मॉकिंग बर्ड को मारना पाप है। फिर who takes Scout at the end of the novel, तो एटिकस है और उसका पिता। फिर who beat माइला इविल, तो ये माइला इविल आपको याद रखना है ना, यही वो लड़की थी जिसने चार्ज लगाया था टॉम रॉबिन्सन पर रेप का, और उसको पीटा किसने? तो उसके बाप ने, बॉब इविल ने उसको पीटा जब उसको एक काले लड़के के साथ देखा। तो काले लड़के के साथ देखकर आल बबूला हो गया और उस पर उसको पीटा पहले अपनी बेटी को, फिर उसको मजबूर किया, डांटा और डराया धमकाया और कहा कि इस पर आरोप लगा।
चार्ज लगा, रेप चार्ज लगा और उसने लगा दिया। बेचारा मासूम मारा गया बिना किसी अपराध के। फिर how old is Jem when the action of the novel starts तो जैम कितना बड़ा है जब ये नॉवल शुरू होता है तो वो यहाँ इन्होंने दस साल का है वैसे जब ये उपन्यास शुरू होता है तो सी सही जवाब है। हालाँकि कहीं कहीं ये नौ साल भी दे रखा है, कई किताबों में नौ साल दे रखा है, लेकिन जैसा कि हम उपन्यास को पढ़ते हैं तो ये बताया गया है कि स्काउट छः साल की है और उसका भाई उससे चार साल बड़ा है तो उस हिसाब से ये दस साल का हुआ ना चार साल बड़ा है और छः साल की अगर स्काउट है तो तो दस साल सही जवाब होगा। Next what are Jem and Scout shocked to discover about Atticus Atticus के बारे में क्या पता चलने पर जैम और स्काउट शॉक्ड रह जाते हैं that he is the best shot in Maycomb County कि मेकॉम काउंटी में वो सबसे अच्छे निशानेबाज हैं। फिर who takes the children to the black church यानी काले लोगों के चर्च कौन ले जाता है बच्चों को? कैलिफ़ोर्निया ले जाती है, ये पहले आज भी चुका है, लेकिन इंपॉर्टेंट भी है क्वेश्चन फिर who mends Jem's pant ये पहले नहीं आया क्वेश्चन और बड़ा इम्पोर्टेंट भी है। ये जब तीनों बच्चे घुस जाते हैं ना बू की प्रॉपर्टी में घुस जाते हैं तो वहाँ जैम का पैंट फंस जाता है, एक झाड़ी में फंस जाता है और वो बहुत अपना पैंट छुड़ाने की कोशिश करता है, लेकिन वो पैंट छूटता ही नहीं है, फट और जाता है। तो जैम फटाफट अपनी पैंट वहीं उतार देता है, उतार के भाग लेता है, पैंट को उतार के वहीं छोड़ के भाग लेता है। और फिर क्या होता है कि अगले दिन उसको अपना पैंट वहीं पेड़ पर लटका हुआ मिलता है और सिला हुआ मिलता है, जो फट गया था वो सिला हुआ मिलता है। तो ये घटना हालाँकि जब मैंने आपको समरी जहाँ बताई है वहाँ नहीं आई है, लेकिन अभी मुझे याद आ गई क्योंकि ये पेंट की बात चली तो मुझे ये घटना याद आ गई तो मैंने आपको बता दी। बुक्स में क्या है भाई, समरी जब देनी है तो आपको सारी बातें नहीं बता सकते ना, जब आप नॉवल पढ़ेंगे तो ही आप सारी बातें आपको मालूम चलेंगी, छोटी छोटी डिटेल्स होती हैं, बड़ी मज़ेदार होती हैं। तो ये एक घटना है उसकी। तो अब ये क्वेश्चन में पूछा गया है कि जैम की पेंट को कौन मेंड करता है, यानी कौन सिल के देता है, तो वो बू सिल के अगले दिन वहीं लटका देता है, तो जैम अपनी पेंट फिर ले जाता है अगले दिन। तो ये थे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करूँगी। धन्यवाद।